चलिए दोस्तों, जो ऑफिशियल पीडीएफ है आपके सामने ओपन होंगे, ऊपर आप देख रहे होंगे विज्ञापन, पोस्ट का नाम प्राचार्य वर्ग एक एवं प्राचार्य वर्ग दो या प्लेसमेंट अधिकारी या सहायक संचालक तकनीकी के पद पर सीधी भर्ती के संबंध में है ये नोटिफिकेशन। यहाँ पे देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है ये शुरू हो रही है अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर आगे देखिएगा लास्ट डेट है छब्बीस एक दो हज़ार बाईस तक। आगे देखिए महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उनको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे समस्त पेमेंट वगैरह जो है ये आपके ऑनलाइन ही होंगे, यानी कि देखिएगा भुगतान क्रेडिट, डेबिट या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से ही किया जा सकता है। परीक्षा शुल्क के भुगतान के लिए किसी बैंक के ड्राफ्ट अथवा चेक जो है स्वीकार नहीं किए जाएंगे, यानी कि पूरा जो है माध्यम ऑनलाइन ही है। चौथा पॉइंट देखिएगा, उपरोक्त परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन जो है दिनांक अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर छब्बीस एक दो हज़ार बाईस तक जो है आमंत्रित किए जा रहे हैं, यानी कि आपका टाइम लिमिट है। इसके अतिरिक्त देखिएगा जो रूटी सुधार का समय दिया जाता है जो कि निःशुल्क होता है, पहला जो मौका होता है उसके लिए आपको जो समय मिल रहा है देखिएगा पाँचवें पॉइंट में दिया गया है सत्ताईस एक दो हज़ार बाईस से लेकर इकतीस एक दो हज़ार बाईस तक। और इसके अतिरिक्त जो सौ रुपये के चार्ज के साथ जो सशुल्क लिया जाता है, यानी कि रोटी सुधार का मौका दिया जाता है, सेकंड टाइम देखिएगा, और ये फाइनल मौका होता है। इसके लिए जो समय है देखिएगा छठे पॉइंट में दिया गया है वो है एक दो दो हज़ार बाईस से लेकर पाँच दो दो हज़ार बाईस तक आपको समय मिलेगा। इसके अतिरिक्त देखिएगा नीचे जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको पदों का पूरा विवरण दिया गया है। पहला पोस्ट यहाँ पे देखिएगा प्राचार्य वर्ग एक के लिए, यहाँ पे देखिएगा कुल मिलाकर जो पदों की संख्या है योग देखिएगा एक है। इसके अतिरिक्त देखिएगा जो सेकंड पोस्ट है ये है प्राचार्य वर्ग दो या प्लेसमेंट अधिकारी या सहायक संचालक तकनीकी का। यहाँ पे समस्त वर्गों को जोड़ते हुए यहाँ पे देखिएगा कुल मिलाकर पदों की संख्या अड़तीस हो जाती है। और देखिएगा इसके अतिरिक्त यहाँ पे बैकलॉग या कैरी फॉरवर्ड जो पद है वो दस है। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे जो टोटल हो जाता है ये अड़तालीस दी, एक्चुअल में उनचास होगा, क्योंकि अड़तालीस पोस्ट तो कुल मिलाकर यहाँ पे आपके जो है देखिएगा यहाँ पे जो सेकंड पोस्ट आया है वही हो जाता है, जबकि पहला पोस्ट जो है उसके भी एक पोस्ट है यहाँ पे, तो जोड़ के टोटल उनचास पोस्ट हो रहे हैं। यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है तो उसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद वेतन मैट्रिक्स देखिएगा जो प्रथम पोस्ट के लिए यह देखिएगा वेतन मैट्रिक्स लेवल तेरह, जबकि दूसरे पोस्ट के लिए ये वेतन मैट्रिक्स लेवल बारह है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे महत्वपूर्ण टीम में जो पहला पॉइंट है वो इंपॉर्टेंट है, पदों की संख्या परिवर्तनीय है, यानी कि बढ़ घट सकती है, भविष्य में ये हो सकता है कि पदों की संख्या बढ़ जाए या घट जाए। आगे देखिए थोड़ा सा नीचे जाएंगे यहाँ पे तो सेकंड पॉइंट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पद का विवरण, शैक्षणिक अर्हता एवं अनुभव। पद का नाम सबसे पहले देखिएगा प्राचार्य वर्ग एक, ये सेवा श्रेणी जो है राजपत्रित प्रथम श्रेणी यानी क्लास वन ऑफिसर का पोस्ट है। वेतनमान देखिएगा लेवल तेरह का पोस्ट है यहाँ पे। अनिवार्य यहाँ पे जो जो चीज़ मांगा गया है देखिएगा सबसे पहले किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग में उपाधि अथवा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या मंडल से इंजीनियरिंग में डिप्लोमा। दूसरा देखिएगा अनुभव जो चाहिए वो है केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था में कार्य, और इसी के साथ देखिएगा करने या अध्यापन का अनुभव। उपाधि धारक के लिए दो वर्ष या देखिएगा एवं जो है डिप्लोमा धारक के लिए सात वर्ष का जो है यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस चाहिए, ये चीज़ मेंशन किया गया है। अधिमान देखिएगा क्या है, अध्यापन का अनुभव रखने वाले को अधिमान दिया जाएगा, यानी कि यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा, एक्स्ट्रा प्रेफरेंस दिया जाएगा। ब्रैकेट में देखिएगा किन्हीं अभ्यर्थियों में अन्य बातें यथा मेरिट आदि समान होने पर केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा किसी मान्यता प्राप्त संस्था में अध्यापन का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी को केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था में अध्यापन के अलावा अन्य जो है कार्य करने का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी की तुलना में वरीयता दी जाएगी। तो ये सब चीज़ें मेंशन की गई हैं। इस वक्त जो सेकंड पोस्ट है यहाँ पे देखिएगा, उसका जो है यहाँ पे पूरा विवरण, वेतनमान, शैक्षणिक अर्हता एवं अनुभव के बारे में मेंशन किया गया है। पद का नाम देखिएगा, प्राचार्य वर्ग दो या प्लेसमेंट अधिकारी या सहायक संचालक तकनीकी के लिए। सेवा श्रेणी देखिएगा, राजपत्रित द्वितीय श्रेणी यानी क्लास टू का पोस्ट है ये। वेतनमान देखिएगा, लेवल बारह का पोस्ट है। अनिवार्य जो चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। पहला देखिएगा, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग में उपाधि अथवा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय मंडल से इंजीनियरिंग में डिप्लोमा। दूसरा देखिएगा, अनुभव जो है, इनके एक्सपीरियंस जो है, यहाँ पे डिप्लोमा धारक के लिए पाँच वर्ष का केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा किसी मान्यता प्राप्त संस्था में कार्य करने का या अध्यापन का अनुभव होना चाहिए। ये चीज़ यहाँ पे एक्सपीरियंस चाहिए। अधिमान यानी कि देखिएगा, प्रायोरिटी किसको दी जाएगी, ये चीज़ भी क्लियर की गई है। अध्यापन का अनुभव रखने वाले को अधिमान दिया जाएगा। ब्रैकेट में देखिएगा, किन्हीं अभ्यर्थियों में अन्य बातें यथा मेरिट आदि जो है समान होने पर केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा किसी मान्यता प्राप्त संस्था में अध्यापन का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी को केंद्र अथवा राज्य शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था में अध्यापन के अलावा अन्य कार्य करने का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी की तुलना में वरीयता दी जाएगी। ये सब चीज़ें हैं। तीसरा देखिएगा, परीक्षा अवधि जो कि कॉमन रहता है, आपको तीन वर्षों के परीक्षा अवधि पर रखा जाएगा जो छात्र चयनित होंगे यहाँ पे। इसका देखिए, उसको भी देखिए और क्लियर किया गया है। प्रथम वर्ष में आपको उस पद के वेतनमान की न्यूनतम सत्तर प्रतिशत जो है स्टाइफंड के रूप में दिया जाएगा। द्वितीय वर्ष में अस्सी प्रतिशत और तृतीय वर्ष में नब्बे प्रतिशत देखिएगा आगे दिया गया है। परंतु परीक्षा अवधि में स्टाइफंड के साथ अन्य भत्ते जो है एक नॉर्मल जो है सरकारी कर्मचारी की तरफ को प्राप्त होते रहेंगे। इसी में सेकंड पॉइंट देखिएगा, परीक्षा अवधि की समाप्ति पर जब वह सेवा या पद पर स्थायी किया जाता है तब शासकीय सेवक का वेतन उस सेवा या पद को लागू समयान का न्यूनतम नियत किया जाएगा। ये सब चीज़ें क्लियर की गई हैं। अब देखिएगा दोस्तों, राइट साइड में महत्वपूर्ण नोट जो ऊपर में दिया गया टॉप में, पहला, अभ्यर्थी के पास उपयुक्त आवश्यक शैक्षणिक अर्हताओं, अनुभव एवं अन्य अर्हताओं का प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन करने हेतु निर्धारित अंतिम तिथि अथवा उसके पूर्व प्राप्त कर लिया होना चाहिए। देखिएगा इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपके पास जो समस्त यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स यानी कि देखिएगा शैक्षणिक अर्हता से संबंधित जो है वो सब चीज़ें जो है आपका डिग्री वगैरह जो यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उसके पहले तक आपके पास प्राप्त हो जाना चाहिए, यानी कि उसके पहले का डेट का होना चाहिए। चीज़ क्लियर किया गया है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि के बाद की तिथि को जारी की गई शैक्षणिक अर्हताओं, अनुभव एवं अन्य अर्हताओं के प्रमाण पत्र जो है मान्य नहीं होंगे, क्लियर कर दिया गया है। सेकंड पॉइंट देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन के साथ कोई भी प्रमाण पत्र जो है संलग्न करने की आवश्यकता नहीं है आपको। इसी के साथ देखिएगा दोस्तों, चौथा पॉइंट राइट साइड में निर्धारित आयु सीमा देखिएगा, यहाँ पे यही चीज़ जो है क्लियर की गई जो कि कॉमन है। देखिएगा एक एक दो हज़ार इक्कीस को पच्चीस वर्ष से कम तथा तीस वर्ष से अधिक ना हो, परंतु छत्तीसगढ़ राज्य के शिक्षित बेरोजगारों के हित को दृष्टिगत रखते हुए राज्य शासन द्वारा छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासियों की अधिकतम आयु सीमा जो है वो पैंतीस में पाँच वर्ष को जोड़ते हुए यानी कि चालीस कर दी गई है, यानी कि जनरल कैंडिडेट के लिए। इसके अतिरिक्त जो समस्त जो वर्गों के छात्र हैं उनको जो समस्त छूट दी जाती है सब जोड़ जाड़ के जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो पैंतालीस वर्ष के है। यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे भी फॉलो किया गया है। इसके बाद देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो परीक्षा योजना जो है वो मेंशन किया गया है। पहला पॉइंट देखिएगा, चयन दो चरणों में होगी, प्रथम चरण परीक्षा एवं द्वितीय चरण जो है साक्षात्कार होगा।
परीक्षा जो है ये तीन सौ अंकों का होगा, साक्षात्कार तीस अंकों का। कुल मिलाकर तीन सौ तीस अंकों का जो है पूरा आपका यहाँ पे एग्जाम होना है, परीक्षा प्लस साक्षात्कार को जोड़ के। परीक्षा में देखिएगा यहाँ पे परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार का एक प्रश्न पत्र निम्नानुसार होगा, जिसमें देखिएगा प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ होगी, समय आपको तीन घंटा मिलना है और अंक जो है तीन सौ, यानी कि प्रत्येक प्रश्न दो अंकों के होंगे। भाग एक देखिएगा छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, जिसके पचास प्रश्न होंगे, कुल मिलाकर अंक जो है वो सौ अंक होंगे। भाग दो इंजीनियरिंग से संबंधित रहेगा, यानी कि यहाँ के सौ प्रश्न होंगे और कुल अंक जो है दो सौ अंक मिलना है, कुल मिलाकर डेढ़ सौ प्रश्न और तीन सौ अंक मिलना है आपको। तीसरा पॉइंट देखिएगा, यहाँ पे इसी चीज़ को क्लियर किया गया है कि प्रत्येक प्रश्न में आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे, इनमें से एक ऑप्शन जो है सही होगा, बाकी गलत होंगे। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, इस चीज़ को क्लियर किया गया है। फोर्थ पॉइंट जो है यहाँ पे मूल्यांकन की पद्धति जो होती है, यानी कि पूरा फॉर्मूला वगैरह डिटेल में मैं आपको बताया गया है। इसके बाद देखिएगा छठवां पॉइंट, पाठ्यक्रम की जानकारी जो है परिशिष्ट दो में दी गई है, आगे उसको मैं आपको डिटेल में मैं बताऊंगा। सातवां पॉइंट देखिएगा, लिखित या कौशल या अनुवीक्षण परीक्षा में अनारक्षित तथा अनारक्षित उपवर्ग के अभ्यर्थियों के हेतु प्रत्येक प्रश्न पत्र में न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक अर्जित करना अनिवार्य होगा, जबकि आरक्षित वर्ग एवं आरक्षित उपवर्ग के अभ्यर्थियों हेतु प्रत्येक प्रश्न पत्र में न्यूनतम तेईस प्रतिशत अंक जो है अर्जित करना अनिवार्य होगा, अन्यथा उसे अनर्ह घोषित किया जाएगा। तो देखिए मिनिमम मार्क्स जो है आपको चाहिए पेपर में, उस चीज़ को क्लियर किया गया है। आठवां पॉइंट साक्षात्कार से संबंधित, साक्षात्कार के लिए कोई अर्हकारी न्यूनतम अंक नहीं है। नौवां पॉइंट देखिएगा, साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किए जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या विज्ञापन में दिए गए रिक्त स्थानों की संख्या से लगभग तीन गुनी होगी, यानी कि मान के चलिए 49 पोस्ट इंटू थ्री कर दीजिएगा, उतने छात्रों को यहाँ पे लगभग जो है यहाँ पे इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। देखिएगा, केवल वे उम्मीदवार जिन्हें आयोग द्वारा परीक्षा में अर्ह घोषित किया जाएगा वे ही साक्षात्कार के लिए पात्र होंगे। दसवां पॉइंट चयन सूची, उम्मीदवार के चयन परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर गुणानुक्रम एवं प्रवर्गवार किया जाएगा। ग्यारहवां पॉइंट देखिएगा, चयन प्रक्रिया आयोग के प्रक्रिया नियम दो हज़ार चौदह यथा संशोधित के अनुसार प्रावधानित होगी। आगे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे पाठ्यक्रम के संबंध में जो है समस्त डिटेल्स दिए गए हैं। भाग एक देखिएगा, यहाँ पे छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, उसका पूरा डिटेल्स दिया गया है यहाँ पे देखिएगा।
सही है भाई बहुत है। अभी मेरे को तेरे ऐसा फीलिंग आ रहा है सब दूर से
भाग दो देखिए इंजीनियरिंग, इसमें देखिएगा क्या क्या पार्ट्स है वो जो है आपको डिटेल में दिए गए हैं।
क्या बात कर रहे हैं? हाँ तो मतलब अभी मतलब अभी हम अपन नॉर्थ दिल्ली में बैठे मीटिंग हो फिलहाल तौर पे दिखेगा मेरे को तो। हाँ। नहीं नहीं वो विजय भाई काम हो गया। वही वापस से वो डायरेक्ट ट्रेन वाला वापस से कॉन्सेप्ट आ गया क्या? हाँ।
लास्ट में देखिएगा दोस्तों, राइट साइड में एकदम लास्ट में देखिए ऑनलाइन आवेदन हेतु आवेदन शुल्क। यहाँ पे पहला पॉइंट, छत्तीसगढ़ के मूल या स्थानीय निवासी जो कि छत्तीसगढ़ के लिए अधिसूचित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, गैर क्रीमीलेयर की श्रेणी में आते हैं एवं निःशक्तता से ग्रस्त व्यक्तियों के लिए तीन सौ रुपये का चार्ज है यहाँ पे, जबकि छत्तीसगढ़ के बाहर के निवासी आवेदकों के लिए साथ साथ जो है छत्तीसगढ़ के समस्त शेष जो है श्रेणियों के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे चार सौ रुपये का जो है शुल्क आपको पे करना होगा यहाँ पे। इसी में देखिएगा सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक से अधिक पद हेतु आपको ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थी को प्रत्येक पद हेतु पृथक पृथक आवेदन शुल्क जमा करना होगा। देखिएगा दोस्तों, आपको अगर मान के चलिए यहाँ पे दो पोस्ट है, दोनों के लिए अप्लाई करना है तो दोनों के लिए अलग अलग पे करना पड़ेगा। दरअसल देखिएगा ये चीज़ कभी भी हमको CGPSC में देखने को नहीं मिला था, पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा तो बड़ा ताजुब हो रहा है, लेकिन ठीक है चलिए दोनों के लिए आपको अलग अलग चार्जेस पे करने पड़ेंगे यहाँ पे। तो इसी के साथ दोस्तों बता दूं, देखिए कि इस पीडीएफ में मुख्य रूप से यही जानकारी दी गई थी। इसके अतिरिक्त कुछ डाउट रहेगा आपको इस पूरे पीडीएफ में तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं आपको आपके उत्तर दे दूंगा, आपके सॉल्यूशन दे दूंगा। साथ साथ बता दूं, अगर आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हो तो इसे आप हमारे TELEGRAM ग्रुप में प्राप्त कर पाएंगे, और अगर आप हमारे TELEGRAM ग्रुप से नहीं जुड़े तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ साथ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो उस लिंक को क्लिक करिए, हमारे TELEGRAM ग्रुप से जुड़ जाइए और इस पीडीएफ को वहाँ पर आप डायरेक्टली प्राप्त कर पाएंगे।